दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे चमतकारी सपनों के बारे में जिने उटने के साथ ही हमें मिल जाती है खुशकबरी हम में से जाधरता लोग सपनों में वही देखते हैं जो असल में हमारे जीवन में हो रहा हो अक्सर हम राद को सोते समय सपने देखते हैं ये एक आम सी बात है आपको बता दे कि सोपन शास्त्र में सपनों के कुछ अर्थ बताए गए है ऐसे में अगर आप सपने में कोई देवता देखते हैं तो उसके अलग-अलग अर्थ होते हैं भगवान शिप का प्रे महिना सावन देखते हैं तो आपे जीवन में कुछ नए अफसर आने वाले हैं, या उनसे जुरी हुए कुछ चीजे को एक साथ देखते हैं तो आप बता देशा अच्छा सपना है इसके साथ आपके जीवन में कुछ नए अफसर आने वाले हैं लाप यात्रा अन और खादान आप प्राप्त करने वाले हैं बहुत सारी चीज़े आपके जीवन में शुप समचार लेकर आ यह एक शगुन वाला सपना है इसके साथ शिफ को नाचते हुए देखना अगर आप अपने सपने में देखते हैं कि भगवान शिफ नाच रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी समस्या जल्दी समधान होने वाली है यही दर्शाता है कि आपको धन प्राप्त होने वाला है या आपको संगश करेंगे और उसके बाद आपको सफलता मिल जाएगी शिफ पर लगे चंद्रमा को सपने में देखने का अर्थ होता है कि आपको ज्यान मिलने वाला है यानि यह सपना देखने का मतलब है कि आपके जीवन में कुछ अच्छे निल्ले नेने का समय आ गया है इन आने वले समय में आपके कस्ट दूर हो जाएंगे, साथ ही आपकी मनोकामना भी पूरी हो जाएगी, ये सपना एक शुप समचार लेकर आता है, सपने में शिवलिंग देखना, शिवलिंग का सपना देखने का मतलब है जीत, परिशानी और समस्याओं का नाश, धन और धन में लाब, तरशूल देखना, तरशूल जो आप सभी को समस्याओं कस्टों से चुटकारा दिलाता है, ये एक अच्छा सपना होता है, सपने में बोले नात और साप देखना, सामुंदरिक शास कहता है कि कोई व्यक्ति सपने में शिवजी जी का साप देखता है, तो उसको बड झाल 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